Good morning student. Today we will study math. Question number one. The price of a car is Rs one thousand five hundred sixty five rupees. What will be the price of twenty cars? यानी एक कार का मूल्य हमको दिया गया है जो है एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया और हमको ट्वेंटी कार्स का मूल्य बताना है। तो सॉल्यूशन में हम लिखेंगे प्राइस ऑफ ए कार। पहले हमको ये समझना है कि यदि हमको एक वस्तु का दाम दिया होता है और अधिक वस्तुओं का दाम जब निकालना होता है तो हम एक वस्तु के दाम पर जितनी वस्तुओं का निकालना है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। Now price of a car is one thousand five hundred sixty five rupees, यानी एक कार का मूल्य एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया है, तो बीस कार का मूल्य ट्वेंटी से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। कभी भी समझना है कि जीरो से हम किसी संख्या को गुणा करेंगे या किसी संख्या से जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा जीरो आता है। तो इसलिए जीरो से हमने फाइव को मल्टीप्लाई किया जीरो, जीरो से सिक्स को किया जीरो, जीरो से फाइव को किया जीरो, जीरो वन जा जीरो। अब ये दहाई का अंक आ गया, हमने यहाँ पर क्रॉस का निशान लगा दिया, दहाई के नीचे से लिखेंगे टू सिक्स की टेबल फाइव जब तक पढ़ेंगे, टू फाइव जा टेन, टेन की जीरो लिखा, वन आगे कैरी दे दिया। टू की टेबल सिक्स जा तक पढ़ेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन ऐड करेंगे जो कैरी दिया है थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन की थ्री आगे वन कैरी दे देंगे, टू फाइव जा टेन, टेन में वन ऐड करेंगे इलेवन, इलेवन की वन, टू वन जा टू और वन कैरी दिया थ्री हो गया। इसके बाद हमने इसमें लाइन खींच दी और इधर लाइन इन दोनों को ऐड कर देते हैं। जीरो का zero, zero zero zero, three और जीरो जोड़ेंगे तो थ्री आएगा, वन और जीरो को ऐड करेंगे वन आएगा और थ्री का थ्री आ जाएगा। इस तरह से हमारा जो बीस कार का मूल्य है वह आया इकतीस हज़ार तीन सौ रुपया। धन्यवाद।